हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, तो आज किस वीडियो में हम लोग अभाज संख्या और भाज संख्या के बारे में जानेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो चलिए सबसे पहले हम लोग अभाज संख्या के बारे में जानते हैं अभाज संख्या किसे काते हैं इसकी परिभास्ता क्या है वैसी संख्या जो एक और स्वैंग खुद के अलावा वैसी संख्या जो एक और स्वैंग यानि खुद के अलावा किसी और से नहीं कटे वैसी संख्या जो एक और स्वैंग के अलावा किसी और से नहीं कटे उसे अभाज संख्या कहते हैं अभाज संख्या में क्या होता जो संख्या होता है वो एक से कटता है और स्वेंग से यानि खुद से कटता है इसके अलावा किसी और से नहीं कटता है यानि कि इसके अलावा किसी और से भाग नहीं लगता है जैसे कि इसका उदारन हो जाएगा दो, तीन, पाँच, साथ, एक ग्यारह, सत्रह, तेरह, इत्यादी अब चलिए हम लोग भाज संख्या के बारे में जानते हैं भाज संख्या किसे कहते हैं इसकी परिभासा क्या है वैसी संख्या जो एक और स्वेंग खुद वैसी संख्या जो एक और स्वेंग यानि खुद के आलावा किसी और से भी कटे उसे भाज संख्या कहते हैं भाज संख्या में जो संख्या होता है वो एक से कटता है खुद से कटता है इसके अलावा किसी और से भी कट जाता है जैसे कि इसका उदाहरन हो जाएगा चार, छे, आठ, नौ, दस, बार, इत्यादी तो यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करें